Hello friends, in this video we will discuss about inscription of Gupta period. Gupta period के इंस्क्रिप्शंस के बारे में पढ़ेंगे। पिछली वीडियो में हमने मौर्यन इंस्क्रिप्शंस और पोस्ट मौर्यन इंस्क्रिप्शंस के बारे में पढ़ लिया था, तो आज हम इंस्क्रिप्शंस ऑफ गुप्ता पीरियड पढ़ेंगे। So let's start. First है समुद्र गुप्ताज प्रयाग इलाहाबाद प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन। समुद्र गुप्ता का प्रयाग प्रशस्ति inscription. This pillar inscribed stands in the fort at Allahabad. ये कहाँ पर स्टैंड है? फोर्ट एट इलाहाबाद, इलाहाबाद के किले पर स्थापित किया गया है। And not in its original place. इसका ओरिजिनल प्लेस नहीं है ये इलाहाबाद का फोर्ट ऑफ प्रयाग कौशाम्बी। इसका ओरिजिनल प्लेस कौन सा था? प्रयाग कौशाम्बी में, ठीक है, लेकिन इसको यहाँ से उठाकर इलाहाबाद के फोर्ट में रख दिया है। दी प्रशस्ति, प्रशस्ति it implies eulogy. Eulogy क्या होता है? प्रशंसा में, किसी की प्रशंसा में कुछ बोलना, ठीक है, किसी की प्रशंसा में कोई भाषण देना। तो जो ये प्रशस्ति है प्रयाग प्रशस्ति, इसमें क्या किसी की प्रशंसा का भाषण दिया गया है, इंस्क्राइब्ड ऑन it, ठीक है, इस पर इंस्क्राइब किया गया है प्रशस्ति। It was composed by Harisen. ये किसने कंपोज किया था? हरिसेन ने। द महासांधि विग्रहिक। हरिसेन को था, कौन था? द महासांधि विग्रहिक। ये कौन था? महासांधि विग्रह किसको बोलते हैं? The minister of peace and war. कई बार एग्जाम में ना ये भी क्वेश्चन आ जाता है, महासांधि विग्रह का मतलब बताओ क्या होता है। तो महासांधि विग्रह कौन होता है? The minister of peace and war. The minister of peace and war. इसको ऐसे याद रख लो, महासंधि, महान संधि करना, ठीक है। जब युद्ध हो रहा हो तो क्या करते हैं? शांति स्थापित करने के लिए संधि कर लेते हैं। तो महासांधि विग्रह क्या होता है? The minister of peace and war of Samudragupta. तो जो ये हरिसेन था ना, हरिसेन कौन था? एक महासांधि विग्रह था समुद्रगुप्ता का। गुप्ता पीरियड के जो समुद्रगुप्ता थे ना, उनका महासांधि विग्रह था। It is written in Sanskrit language and Brahmi script. तो देखो गुप्ता पीरियड आ गया था ना, गुप्ता पीरियड में ये पंडित वगैरह आ गए थे, ठीक है, टेम्पल्स वगैरह बनाए जाने लगे थे। तो मोस्टली जो गुप्ता पीरियड के जो भी इंस्क्रिप्शंस वगैरह वो सब संस्कृत लैंग्वेज और ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखे जाएंगे, ठीक है। It is written in Sanskrit language and Brahmi script. The earlier part of the inscription, inscription का जो अर्लियर पार्ट है, पहले वाला पार्ट है, कंपोज्ड इन वर्स, वर्स में कंपोज किया गया है। वर्स क्या होता है? वर्स को हम बोलते हैं पद्य, गद्य और पद्य होता है ना, गद्य और पद्य। और while the later part of the inscription in prose, prose होता है गद्य, गद्य होता है जो पैराग्राफ में लिखा जाता है और पद्य होता है जो कविता टाइप में लिखा जाता है, ठीक है। तो इस इंस्क्रिप्शन का जो अर्लियर पार्ट है वो वर्स में है और लेटर पार्ट है जो वो प्रोज में है। It throws light on coronation, conquest in all direction.
ये किस पर, किसके बारे में बताता है हमें? कोरोनेशन। कोरोनेशन होता है राज्याभिषेक करना। कॉन्कस्ट, युद्ध करके विजय प्राप्त करना इन ऑल डायरेक्शन, हर डायरेक्शन में उसने अपने राज्याभिषेक किए, वहाँ पर जीत प्राप्त की। And the personality of Samudragupta, और समुद्रगुप्ता की पर्सनैलिटी के बारे में बताता है। There is a long sentence of thirty three lines. इसमें ना, इस इंस्क्रिप्शन में बहुत लंबे सेंटेंस है थर्टी थ्री लाइन के, ठीक है। Content of seven to eighth line, अब ये हमें लाइन टू लाइन के बारे में बताएगा कुछ कि भाई ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इसको पढ़ लो एक बार। सेवन टू एट्थ लाइन में क्या बताया गया है? Announcement of Chandragupta first at the court that Samudragupta will be his successor, ठीक है। अनाउंसमेंट करी चंद्रगुप्ता फर्स्ट ने कि उसका समुद्रगुप्ता सक्सेसर होगा। Jealousy felt by, jealousy felt by Tulyakulajas, ये जो था तुल्याकुलाजस, इस, ये इससे जेलिस हुआ समुद्रगुप्ता से। Due to coronation of Samudragupta, N आएगा ये कोरोनेशन ऑफ समुद्रगुप्ता। समुद्रगुप्ता का जब राज्याभिषेक हुआ तो ये तुल्याकुलाजस था जो ये इससे जेलिस हुआ। कंटेंट ऑफ थर्टींथ लाइन, अब थर्टींथ लाइन में क्या कह रहा है? Victory over Achyut and Nagasen, Achyut and Nagasen के ऊपर विक्ट्री, अनेक्सेशन ऑफ पाटलिपुत्रा, ठीक है। अब सेवनटीन्थ लाइन में क्या कह रहा है ये, सेवनटीन टू एटीन, एटीन्थ लाइन में Samudragupta described as one whose only ally was valour Parakrama, Parakrama, ठीक है, through the might of his own arm, ठीक है, whose body is covered with scar marks caused by various weapons. तो सेवनटीन टू एटीन्थ लाइन में बताया गया है कि समुद्रगुप्ता वो अकेला वो था, ठीक है, उसके शरीर पे बहुत सारे स्कार मार्क्स थे जो अलग-अलग टाइप के वेपन से लगे हुए थे। Content of nineteen to twenty, twentieth line, nineteen to twentieth line में क्या लिखा गया है? Victory over twelve rulers of Dakshinapatha, twelve rulers of Dakshinapatha के ऊपर विक्ट्री कैसे प्राप्त की थी समुद्रगुप्त ने। Content of twenty first line, twenty first line में क्या कहा गया है? The event of defeating nine rulers of Naga dynasty, nine rulers of Naga dynasty के, ए, को कैसे हराया था एट कौशाम्बी, कौशाम्बी में, ठीक है। Content of twenty second line, victory over atavic subordination accepted by five states of eastern border region, ठीक है। तो ये कैसे कैसे वहाँ पर उन्होंने विक्ट्री प्राप्त की थी। Content of twenty fourth line, subordination accepted by Kaider Kushan ruler Devaputra Shahi Shahanu Shahi, Shaka ruler Rudrasen तृतीय, Rudrasen third, Shaka Murund ruler Sinhali Sri Lankan king, Megh, Megh, Meghavarma, ठीक है।
Meghavarma, Java, Sumatra, Malay islands. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक बार इन पे इनको रीडिंग ही मारनी है, को ये ज़्यादा ये आएंगे ही नहीं एग्जाम में। Content of twenty seventh line, Samudragupta described as Kaviraj because he was so expert in music that Narad and Tumburu was ashamed. Content of twenty eighth line, Samudragupta described as patron of scholars. Content of twenty nine to thirtieth line, Samudragupta described as Licchavi Dohitra, Maharaja Dhiraj, avatar incarnation of Vishnu, Prachir Wal, bound with dharma religion etcetera. ठीक है, नेक्स्ट है समुद्रगुप्ताज एरन इंस्क्रिप्शन। समुद्रगुप्ता का Eran inscription. In this inscription Samudragupta is called Svarajochetta. इसमें समुद्रगुप्ता को क्या कहा गया है? Svarajochetta. It implies uprooter of all kings. Uprooter होता है उखाड़ देना, सभी किंग्स को उसने कैसे उखाड़ फेंका था इसके बारे में बता, इस, इसलिए उसको स्वराजोचेट्टा कहा जाता है। According to this inscription he was married with Datta Devi. उसकी शादी किससे हुई? दत्ता देवी से। It states that Arikini, it implies Eran, was Swabhognagar. जो एरन था उसका क्या था? स्वभोगनगर। It implies personal jagir. Swabhognagar था, it implies personal जागीर। ठीक है, समुद्रगुप्ता के एंड इंस्क्रिप्शन से यही पता चलता है कि उसको स्वराजोचेट्टा कहा जाता था, मैरिड विद दत्ता देवी, और, अ, उसके जो एरिकनी या एरन वर्ड था उसको स्वभोगनगर या पर्सनल जागीर कहते थे। ठीक है, नेक्स्ट है Samudragupta's Nalanda copper plate inscription. Samudragupta का Nalanda plate inscription. It is found from a vihara. ये कहाँ से मिला? विहार से। It implies monastery in Nalanda of Bihar state. ठीक है, Nalanda of Bihar state. It is written in Sanskrit language and Brahmi script. ये किस में लिखा गया? Sanskrit language and Brahmi script में। ठीक है, ये बिहार से मिला है ना, ये याद रखना है, बिहार से। This copper plate inscription of donative nature. इस इंस्क्रिप्शन से क्या पता चलता है? डोनेटिव, दान देने का nature. Contains the condition on which agrahara, it implies land grant. Agrahara, agrahara इनमें ना ये वर्ड मीनिंग, इन वर्ड्स के मीनिंग पूछ लिए जाते हैं। अग्रहार क्या, क्या कहा जाता है अग्रहार को? लैंड ग्रांट। ठीक है, अग्रहार को क्या कहा जाता है? Land grant. Had been given to Brahmanas. Land grant या अग्रहार है जो ब्राह्मणों को दिया जाता है बाय the donor, donor के द्वारा। It contains Gupta genealogy. इसमें गुप्ता की जेनियोलॉजी, जेनियोलॉजी होती है उनका वंश, वंशावली, from Shri Gupta to Samudragupta. Shri Gupta से सम-, समुद्रगुप्ता की वंशावली के बारे में बताया गया है।
नेक्स्ट है Samudra Gupta's Gaya copper plate inscription. Samudra Gupta का गया कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन। पहला कौन सा था? समुद्रगुप्ता का Nalanda copper plate inscription. It is found from Gaya of Bihar state. Nalanda भी बिहार में है। The content of this inscription is similar to the content of Nalanda copper plate inscription. इसका जो कंटेंट है वो सेम नालंदा कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शंस के जैसा ही है। उसमें क्या था कि भाई डोनेटिव नेचर के बारे में बताया है, ठीक है। अग्रहार जो वर्ड है वो किसके लिए यूज़ होता है? लैंड ग्रांट जो ब्राह्मणों को दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है Chandragupta second Udayagiri inscription. Chandragupta second का Udayagiri inscription. It is inscribed on two caves at Udayagiri hills. ये कहाँ कहाँ से मिला? टू केव से मिला है at Udayagiri hills near, near Vidisha of Madhya Pradesh state. ये कहाँ से? मध्य प्रदेश स्टेट से। First cave was encarved by a feudatory belongs to Sankanik region of Chandragupta second. ठीक है, first cave was encarved by a feudatory belongs to Sankanik region of Chandragupta second. ठीक है, उसका सांक-, चंद्रगुप्ता सेकंड का जो सांकणिक रीजन था उससे बिलोंग करती है फर्स्ट केव पे जो इंस्क्रिप्शन है। सेकंड केव बाय वीर सेन साहब, जो सेकंड केव थी बाय वीर सेन साहब सांधि विग्रहक। अब ये वर्ड आ गया सांधि विग्रहक। सांधि विग्रहक हमने पहले पढ़ा है ना, minister of peace and war, Veer Sen साहब इनके द्वारा ये एनकार्व किया गया ऑफ चंद्रगुप्ता सेकंड। ठीक है, this inscription throws light on victory over western region of Chandragupta second. तो ये किसके बारे में बताता है? Western region by Chandragupta second पर कैसे विक्ट्री प्राप्त की थी। नेक्स्ट है चंद्राज, चंद्रा आएगा ये चंद्राज मेहरोली या Delhi iron play iron pillar inscription. Chandra का मेहरोलीज या Delhi iron pillar inscription. It is concern with the king named Chandra. ये किससे कंसर्न है? King named Chandra, identified as Gupta ruler Chandragupta second. तो ये चंद्रा है जो ये किससे रिलेट करता है? Chandragupta second by mostly scholar. Mostly scholars उसको मानते हैं कि ये चंद्रा चंद्रगुप्ता सेकंड है। नेक्स्ट है Kumar Gupta first. Kumar Gupta first Damodarpur copper plate inscription. Kumar Gupta first का Damodar plate, Damodarpur copper plate inscription. It is found from Damodarpur in Dinajpur district of northern Bengal. ठीक है, ये कहाँ से मिला है? Damodarpur in Dinajpur district of northern Bengal. It is written in Sanskrit language and Brahmi script. This inscription confirms that northern Bengal was a part of Kumar Gupta's first empire. तो ये, ये इंस्क्रिप्शन क्या बताता है कि जो नॉर्दर्न बंगाल था वो किसका पार्ट था? कुमार गुप्त फर्स्ट के एम्पायर का। It throws light on state organisation and administrative of Gupta period. तो ये किसके बारे में? State organisation and administrative system of Gupta period के बारे में बताता है। ठीक है, नेक्स्ट है Kumar Gupta's, Kumar Gupta first Mandsaur stone inscription. Kumar Gupta first का Mandsaur stone inscription. It is inscribed on a stone piece of an embankment at Siwana river in Mandsaur. ये स्टोन पीस इंस्क्रिप्शन है ऑन एन एम्बैंकमेंट। एम्बैंकमेंट होता है किनारे पर, at Siwana river in Mandsaur, Mandsaur की सिवाना रिवर के ऑफ मध्य प्रदेश। तो मंदसौर स्टोन इंस्क्रिप्शन मध्य प्रदेश में है। It throws light on decline of commerce and industries in later Gupta period. ये कैस, किसके बारे में बताता है कि लेटर गुप्ता पीरियड में कैसे कॉमर्स और इंडस्ट्री का डिक्लाइन हो गया, पतन हो गया। This inscription describe that a guild of silk weaver, जो गिल्ड ऑफ सिल्क वेवर थे ना, सिल्क के जो व्यापारी थे, जुलाहे थे, उनका जो समाज था माइग्रेट हो गया वो फ्रॉम लात, लात कहाँ है, southern Gujarat to Dashpur, southern Lat, southern Gujarat से Dashpur Mandsaur due to decline in silk industry. Silk industry के डेक्लाइन की वजह से जो गिल्ड ऑफ सिल्क वेवर्स थे वो माइग्रेट हो गए लात से दशपुर। दे सेटल्ड इन दशपुर, फिर वो सेटल्ड हो गए दशपुर मंदसौर में। And constructed there a temple, और वहाँ पर एक टेम्पल बनाया मंदसौर में dedicated to Surya. It implies the sun, sun के लिए उन्होंने एक टेम्पल बनाया, ठीक है। नेक्स्ट है स्कंद गुप्ताज गिरनार जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन। स्कंद गुप्त का गिरनार या Junagadh inscription. It throws on the, it throws light on the provincial administration of Skanda Gupta. ये स्कंद गुप्ता के प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताया, बताता है। It describe the appointment of Gopta. Gopta एक पद है, ठीक है, तो ये किसके बारे में बताता है? It describe the appointment of Gopta. Gopta कौन था? It implies provincial governor. कौन था? प्रोविंशियल गवर्नर, ठीक है। And the qualities of ideal Gopta, और, अ, गोप्ता के अपॉइंटमेंट के बारे में बताया और बताया कि क्वालिटीज़ क्या-क्या होनी चाहिए एक आइडियल गोप्ता में। It contains the information that the embankment of Sudarshana lake, जो सुदर्शना लेक का एम्बैंकमेंट था, उसका तट था, वाज डैमेज्ड, डैमेज्ड हो गया था वंस अगेन, एक बार फिर। ए, तो बताओ, पहले बताओ कि सुदर्शना लेक किसने बनवाई थी? पहले पढ़ा है ना हमने, सुदर्शना लेक बनवाई थी चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है। नेक्स्ट है, फिर उसको रुद्रसेन ने, हमने पढ़ा था, रुद्रसेन ने उसको अपनी पॉकेट से, रुद्रदामन ने, सॉरी, रुद्रदामन ने अपनी पॉकेट से उसको रिपेयर भी करवाया था, ठीक है। तो ये दोबारा से क्या हुआ, सुदर्शना लेक का जो एम्बैंकमेंट था वो डैमेज हो गया। And it was repaired by Chakrapalita. ये किसके द्वारा रिपेयर की करवाई गई? Chakrapalita. Chakrapalita the Purapati, the Purapati head of the city. Chakrapalita कौन है? पुरापति या head of the city of Girnar city. Girnar city का जो चक्रापलिता है उसने उसको, अ, रिपेयर करवाया। एंड सन ऑफ प्रणदत्ता, और जो प्रणदत्ता का सन था द गोप्ता ऑफ सौराष्ट्र, ठीक है, प्रणदत्ता कौन था? गोप्ता ऑफ सौराष्ट्र, इन्होंने इसको रिपेयर करवाया। In this inscription Kumar Gupta is described as कल्याणकारी राजा। कुमार गुप्त को इसमें क्या कहा गया है? कल्याणकारी राजा। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि कल-, कुमार गुप्त को कल्याणकारी राजा किस इंस्क्रिप्शन में कहा गया है? स्कंद गुप्त के गिरनार या जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में, ठीक है। It implies benevolent king, ठीक है, कल्याणकारी benevolent king. And Chakrapalita as आदर्श नगर रक्षक, और जो चक्रापालिता है उसको क्या कहा है? नगर, आदर्श नगर रक्षक। उसको क्या कहा जाता है? आदर्श नगर रक्षक। It implies ideal city protector, ideal city protector. Next है स्कंद गुप्ताज भीतरी पिलर इंस्क्रिप्शन। स्कंद गुप्त का Bhitri pillar inscription. It is inscribed on a pillar which is situated outside the Bhitri village, ठीक है, तो ये भीतरी विलेज के बाहर सिचुएटेड किया गया है in Ghazipur district of Uttar Pradesh state. Ghazipur district में भीतरी विलेज के आउटसाइड इसको सिचुएटेड किया गया है। It is written in Sanskrit language and Brahmi script. It describes the erection of pillar. It describe the erection of pillar, ठीक है, ये कैसे कि भाई कैसे कैसे पिलर्स को इरेक्ट किया गया। The construction of a temple, temple को कंस्ट्रक्ट किया गया। In which the statue of Bhagwan Sharangi, इसमें किसकी स्टैचू लगाई गई? भगवान शारंगी की। It implies God Vishnu. भगवान शारंगी कौन है? गॉड विष्णु। वाज इस्टेब्लिश्ड, बनाया गया। And donation of revenue, revenue है जो वो डोनेट किया गया received from Bhitri village. Bhitri village से जो भी डोनेशन, जो भी रिवेन्यू आया उसको डोनेट कर दिया गया for the expenses of temple. किसके लिए? टेम्पल के लिए। For the expenses of temple by Skanda Gupta. Skanda Gupta ने क्या किया, भीतरी विलेज से जो भी रिवेन्यू आता था उसको डोनेट कर दिया for the expenses of temple. It contains Gupta genealogy, ये भी गुप्ता जेनियोलॉजी के बारे में बताता है, from Shri Gupta to Skanda Gupta. It mention the invasion of Huns, ये हूण के आक्रमण के बारे में बताता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि भाई हूण, ये क्वेश्चन आ जाता है कि भाई हूण के इन्वेजन के बारे में किस इंस्क्रिप्शन से पता चलता है हमें, तो स्कंद गुप्त के भीतरी पिलर इंस्क्रिप्शन से हमें पता चलता है, ठीक है। नेक्स्ट है Skanda Gupta's Indore copper plate inscription. Skanda Gupta का Indore copper plate inscription. It contains the information about a Saur Sampradaya.
तो ये किसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है? सौर संप्रदाय। तो अब देखो, it implies community concern with the sun, वो कम्युनिटी जो सन से कंसर्न करती है। ताइलिका शेरनी, ताइलिका शेरनी क्या कौन है? A guild of oil millers. ये ताइलिका शेरनी क्या है? Guild of oil millers, oil millers की गिल्ड समाज। That worked like a bank, जो किसके लिए जैसे काम करता है, जैसे bank and and administrative unit named Antarvedi. Administrative unit किसके नाम से? अंतर्वेदी के नाम से काम करती है। एंड देयर एडमिनिस्ट्रेटर श्रावंगा, शरवंगा, ठीक है, और देयर एडमिनिस्ट्रेटर श्रवंगा। नेक्स्ट है Bhanu Gupta's Eran stone inscription. Bhanu Gupta का एरन स्टोन इंस्क्रिप्शन, ठीक है। It is found from Eran in Sagar district of Madhya Pradesh. ये कहाँ से पाया गया? मध्य प्रदेश के सागर डिस्ट्रिक्ट के एरन से। It describe the battle between Bhanugupta and Hun invader Toramana. तो ये किसके बारे में बताता है कि भाई किन किन के बीच में युद्ध के बारे में, भानुगुप्त एंड हूण इन्वेडर तोरमान के बारे में बताता है, इनके बीच में कैसे युद्ध हुआ। गोपराज, गोपाराज कौन है? A feudatory of Bhanu, Goparaj a feudatory of Bhanugupta was killed during the battle. जो गोपराज का, गोपराज था वो फेड्यूटरी ऑफ भानुगुप्ता था। फेड्यूटरी होता है जागीरदार होना, ठीक है। Was killed during the battle, वो मारा गया था इस बैटल में। And his wife entered into the mass of fire, और उसकी वाइफ थी जो आग में कूद गई थी, फुनरल, फुनरल पायर, ठीक है, फुनरल जिसमें जलाते हैं ना, फुनरल वो होता है ना जहाँ पर जलाया जाता है, फुनरल, ठीक है। तो ये किसका, वो जब उसका हस्बैंड मर गया था ये गोपाराज, ठीक है, तो उसकी वाइफ भी उसमें कूद गई थी। This is the first archaeological evidence, ये first archaeological evidence of sati pratha, सती प्रथा का। तो ये आ सकता है कि भाई सती प्रथा का फर्स्ट आर्कियोलॉजिकल एविडेंस कहाँ से मिलता है? भानुगुप्ताज के एरन इंस्क्रिप्शन से, ठीक है। It implies the custom of immolation of a widow after the death of her husband, कि भाई कैसे एक विडो का इमोलेशन किया जाता है in ancient India, ancient India में। नेक्स्ट है Toramana's Eran Varaha statue inscription. Toramana's, Toramana's Eran Varaha statue inscription, it is inscribed on a statue of Varaha. तो ये किसका? वराह का स्टैचू फाउंड फ्रॉम एरन, एरन से पाया गया है और वराह का statue, Sagar district, Madhya Pradesh. It describes political achievement and religious interest of Hun ruler Toramana. तो ये तोरमान था ना जो हूण रूलर था, इसके पॉलिटिकल अचीवमेंट्स और रिलीजियस इंटरेस्ट के बारे में बताता है। नेक्स्ट, अब हमने देखो गुप्ता पीरियड के इंस्क्रिप्शंस के बारे में पढ़ लिया, अब ये कुछ लेटर इंस्क्रिप्शंस के बारे में है, ठीक है। लेटर इंस्क्रिप्शन तो बाद में कुछ इंस्क्रिप्शंस आए थे।
फर्स्ट है Harshavardhana's Banskhera's copper plate inscription. Harshavardhana's Banskhera copper plate inscription. It is found from Banskhera in Shahjahanpur, in Shahjahanpur district of Uttar Pradesh. तो ये कहाँ से मिला है? शाहजहाँपुर डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश के बांसखेड़ा से। It throws light on administration and economy of Harshavardhana. Harshvardhan की एडमिनिस्ट्रेशन एंड इकोनॉमी के बारे में बताता है। It describe that the donation of tax free village. तो ये क्या करता था? टैक्स फ्री विलेज दे देता था डोनेशन में, नेमली मरकट। क्या नाम से? मरकट। विष्या अंगदिया, विष्या अंगदिया भुक्ति अहिछोत्रा, ठीक है, टू टू ब्राह्मणाज बाय हर्षवर्धना, ठीक है, दो ब्राह्मणों को उसने टैक्स फ्री विलेज दे दिए, ठीक है, tax free village namely Markat, Markat के नाम से, ठीक है। It contains the replica of signature of Harshavardhana. Harshavardhana के सिग्नेचर भी है उस पर, that clarifies that he was a good calligraphist, के वो बहुत अच्छा गुड कैलियोग्राफिस्ट था, ठीक है। उस पर हर्षवर्धना के साइन है, तो ये क्लैरिफाई करता है कि जो हर्षवर्धना था वो बहुत अच्छा कैलियोग्राफिस्ट था। नेक्स्ट है Yashodharmana's, Yashodharmana's Mandsaur stone pillar inscription. It was inscribed by Malwa ruler Yashodharmana. तो यशोधर्मना था, मालवा रूलर था। According to this, this he defeated Huns ruler Mihirakula and annexed Malwa, ठीक है। उसने किसको हरा दिया था? हून रूरल, रूलर मिहिरकुल को हरा दिया था और मालवा पर अपना अधिकार कर लिया था। नेक्स्ट है मिहिर भोजाज ग्वालियर प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन। मिहिर भोज का Gwalior Prashasti inscription. It was inscribed by Pratihara king Mihir Bhoj. It was inscribed by Pratihara king Mihir Bhoj. Pratihara king Mihir Bhoj ने इसको इंस्क्राइब करवाया था। In this inscription Mihir Bhoj is described as a great conqueror, competent administrator and benevolent ruler. तो इसमें मिहिर भोज को एक great conqueror, competent administrator and benevolent ruler के नाम से जाना जाता है। Paramar Bhoja's Dhara Prashasti inscription. Paramar Bhoja's Dhara Prashasti inscription. Paramar Bhoj का धारा प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन। प्रशस्ति बताया था किसको बोलते हैं? भाषण को। प्रशंस, किसी की प्रशंसा में जो भाषण बोला जाए ना, यूलॉजी बोलते हैं जिसको, ठीक है। It throws light on political and cultural achievement of Bhoj of Parmar dynasty. इसमें किसके बारे में? भोज ऑफ परमार डायनेस्टी के भोज के बारे में, उनकी पॉलिटिकल एंड कल्चरल अचीवमेंट के बारे में बताता है। नेक्स्ट है विजय सेन्स देवपाड़ा प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन। विजय सेन्स का Devapala Prashasti inscription. It describe the events that occurred in the region of Vijay Sen, कि भाई कौन क्या क्या इवेंट्स हुए विजय सेन के रीजन में। The founder of Sen dynasty, Vijay Sen कौन थे? सेन डायनेस्टी के फाउंडर थे, ठीक है। नेक्स्ट है साउथ इंडियन इंस्क्रिप्शंस।
ये हमने लेटर इंस्क्रिप्शंस पढ़ लिए। अब ये साउथ इंडियन, साउथ इंडिया में कौन कौन से इंस्क्रिप्शंस आए। फर्स्ट है Pulakeshin second Aihole Prashasti inscription. Pulakeshin second का Aihole Prashasti inscription. It is inscribed in Vishnu temple. ये, ये विष्णु टेम्पल में इंस्क्राइब किया गया एट ऐहोल इन बंगाल को Bagalkot district of Karnataka state. तो ये कहाँ पर? Vishnu temple at Aihole in Bagalkot district of Karnataka state. Karnataka state में है, बागलकोट डिस्ट्रिक्ट में। It is an eulogy, ये भी प्रशस्ति क्या है? Eulogy and written by court poet of Pulakeshin second. ये पुलकेशिन सेकंड के कोर्ट पोएट के द्वारा लिखा गया है। एंड जैन फॉलोअर रवि कीर्ति, रवि कृति। और जैन फॉलोअर कौन थे? रवि कृति। पुलकेशिन सेकंड के court poet and Jain follower Ravi Kirti के द्वारा ये लिखा गया। आगे है it throws light on the success of, किसके बारे में बताता है? Successes of Pulakeshin second. Second Pulakeshin second के सक्सेसेस के बारे में बताता है। जब the Chalukya ruler of Vatapi या बादामी, जो चालुक्य रूलर वातापी या बादामी, पुलकेशिन सेकंड कौन थे? Chalukya ruler of Vatapi या Badami. According to this inscription Pulakeshin second defeated Harshavardhana. Pulakeshin second ने किसको हराया? Harshavardhana at the bank of Narmada, Narmada नदी के किनारे पर। And checked Harsha's campaign to conquer Deccan, और उसने हर्षा के कैंपेन को चेक किया कि उसने कैसे कैसे डेक्कन पर कॉन्कर किया। At this occasion Pulakeshin second took up the title of Parameshwara. इस ओकेजन पर जब उसने हर्षवर्धना को हरा दिया तो इस ओकेजन पे उसने पुलकेशिन सेकंड ने कौन सा टाइटल लिया? Parameshwara. This inscription mention the name of Kalidas and Bhairavi. तो वो किसका मेंशन है? कालिदास और भैरवी का। According to the inscription Mahabharata war was fought in 3101 BC, कि भाई महाभारत वार कब लड़ा गया? 3101 बीसी में। नेक्स्ट है Narasimha Varmana's Mallikarjuna temple stone inscription. Narasimha Varmana's Mallika Arjuna Mallikarjuna temple stone inscription. It contains the conquest of Pallava ruler Narasimha Varmana. Pallava ruler जो नर-, नरसिंह वर्मना था उसके कॉन्क्वेस्ट के बारे में over Chalukya ruler of Badami Pulakeshin second. फिर इसमें Chalukya ruler of Badami second के ऊपर कैसे कॉन्क्वेस्ट किया? On this occasion Narasimha Varmana took title, uh, took up the title Mahamalla. इसमें नरसिंह वर्मा ने कौन सा टाइटल लिया? महामल्ल का। नेक्स्ट है दंती दुर्ग का एलोराज केव इंस्क्रिप्शन। दंती दुर्ग का Ellora's cave inscription. It is inscribed in Dashavatar temple of Ellora. Ellora के दशावतार टेम्पल में इसको, अ, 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 इंस्क्राइब किया गया है। It describe the conquest of Rashtrakuta ruler Dantidurga. Rashtrakuta ruler Dantidurga था, उसके कॉन्क्वेस्ट के बारे में है। ओवर कलिंगा, कौशल, कांची, मलाव, ठीक है, मालव, मालवा ये लात, टैंक एक्सेट्रा, इनके, इनके ऊपर कैसे उसने कॉन्क्वेस्ट किया।
आगे है Raja Raj Tanjore inscription, Raja Raj, Raja Raj Tanjore inscription, it throws light on successes of Chola king Raja Raj. तो ये चोल किंग राजा राज के बारे में है। Not Raja Raj was the first Indian king who conceived the idea of inscription, begin with the historical preface introduction. ये इंपॉर्टेंट है कि भाई राजा राज कौन था। राजा राज पहला ऐसा इंडियन किंग था जिसने कंसीव किया कि ये आइडिया है ना जो इंस्क्रिप्शन का, ये हिस्टोरिकल प्रीफेस या इंट्रोडक्शन के रूप में स्ट-, इसको स्टार्ट किया जाए। According to the inscription Raja Raj defeated Chera in Kandalur battle. Kandalur battle में राजा राज ने चेर को हरा दिया था। He annexed, he annexed northern Sri Lanka, northern Sri Lanka पर उसने जीत लिया था। नेक्स्ट है Rajendra first Tiruvalangar copper inscription. Rajendra first का Tiruvalangar copper inscription, it describe the victories of Chola ruler Rajendra first. तो एक चोल रूलर राजेंद्र फर्स्ट की विक्ट्रीज के बारे में बताता है। According to this inscription Rajendra first defeated Sumatra ruler Vijayatunga Varmana. ठीक है कि भाई कैसे उसने डि-, सुमात्रा के राजा विजयोतुंग वर्मना को हरा दिया था। It contains the information about the revenue system of Chola. तो ये चोल के रिवेन्यू सिस्टम के बारे में भी हमें बताता है। नेक्स्ट है उत्तर मेरूर इंस्क्रिप्शन ऑफ प्रांतका टाइम, प्रांतक के टाइम का Uttaramerur inscription. It contains the detail about local government prevalent in Chola period. ठीक है, ये किसके बारे में डिटेल देता है? Local government prevalent in Chola period. Chola period में, अ, जो लोकल गवर्नमेंट थी उनके बारे में हमें बताता है। ठीक है, तो ये हमारे सारे इंस्क्रिप्शंस कंप्लीट हो गए हैं। नेक्स्ट हम कॉइन्स के बारे में पढ़ेंगे। देखो कॉइन्स के बारे में, ठीक है, तो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में जैसे थे ना तीन टाइप्स आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज के, अ, इंस्क्रिप्शन, कॉइन्स एंड मॉन्यूमेंट्स। तो हमने इंस्क्रिप्शन, सभी इंस्क्रिप्शंस पढ़ लिए हैं अलग-अलग टाइम के, Mauryan, post Mauryan, Gupta period, later Gupta period और साउथ इंडियन के। अब हम कॉइन्स के बारे में पढ़ेंगे अगली वीडियो में। कॉइन्स और मॉन्यूमेंट्स के बारे में एक साथ ही पढ़ लेंगे। ठीक है, ओके, thank you.